आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके असाइनमेंट सबमिशन के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि 30 अप्रैल 2024 लास्ट डेट है आपके असाइनमेंट सबमिट करने के लिए, तब तक आपको अपने जो असाइनमेंट्स है उनको सबमिट करना है। लेकिन असाइनमेंट सबमिट करने के बाद एक चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना होता है, एक मिस्टेक है जो कि आप बिल्कुल भी ना करें क्योंकि उसको आगे, उससे आपको काफ़ी आगे नुकसान हो सकता है। तो क्या वो मिस्टेक है, क्या आपको असाइनमेंट सबमिट करने के बाद करना है, उसके बारे में आज की हमारी वीडियो है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। आप जानते हैं कि असाइनमेंट ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरीके से सबमिट किए जा सकते हैं। जैसा भी आपका रीजनल सेंटर या स्टडी सेंटर आपको जानकारी देता है उसके हिसाब से आप ऑनलाइन या ऑफलाइन अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर सकते हैं। ऑनलाइन करने का मतलब है आप ईमेल आईडी या फिर गूगल फॉर्म के जरिए करते हैं अपने असाइनमेंट्स को सबमिट। ऑफलाइन का मतलब है आप स्टडी सेंटर जाकर हार्ड कॉपी में अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करके आ सकते हैं। लेकिन दोनों ही केसेस में एक चीज़ आपको असाइनमेंट सबमिट करने के बाद करनी है, वो ये है कि असाइनमेंट जो है आपको उसकी एक कॉपी अपने पास ज़रूर रखनी है। सबसे पहले तो एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपके पास होनी चाहिए। जब आप ऑफलाइन अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करेंगे तो एक्नॉलेजमेंट स्लिप लेना बिल्कुल भी ना भूलें। एक्नॉलेजमेंट स्लिप आप सिंपली, ज़रूरी नहीं है कि पूरी आप जो पर्ची होती है उसको उनसे मांगे वगैरह। आप अगर उनके पास पर्ची नहीं भी है, आप सिंपली अपने एक रफ पेज निकालिए, उसमें अपना नाम, इनरोलमेंट नंबर, कोर्स कोड लिखिए, उस दिन की तारीख लिखिए और अपने जो भी सब्जेक्ट आप सबमिट कर रहे हैं, असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं, उनका नाम लिख दीजिए और उनसे साइन ले लीजिए। उतना भी एक्नॉलेजमेंट स्लिप जो है काफ़ी होगा। तो ऑफलाइन में आप एक्नॉलेजमेंट स्लिप जरूर लीजिए और ऑनलाइन में उनका स्क्रीनशॉट वगैरह जो भी है उसको लेकर अपने पास एक ट्रेल रखिए ताकि आप आगे दिखा पाए कि आपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं। उसके बाद जो दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट काम है वो ये है कि आपकी असाइनमेंट की जो कॉपी है वो आपके पास होनी चाहिए जब तक आपके असाइनमेंट का result grade card में नहीं आ जाता। आप जानते हैं कि असाइनमेंट का जो result है वो ग्रेड कार्ड में अगस्त सितंबर तक जारी किया जाएगा, यानी कि तीन से चार महीने बाद। तब तक आपके पास अपने असाइनमेंट्स की कॉपी ज़रूर होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि हार्ड कॉपी ही आप संभाल कर रखें, अगर आप उसका स्कैन कर लीजिए अपने असाइनमेंट्स का और पीडीएफ के फॉर्मेट में अपने मोबाइल पर भी रख सकते हैं। पाँच से छः एम बी का जो डाटा है वो लगेगा सिर्फ, और आप जो है उनको स्टोर करके अपने पास रख सकते हैं क्योंकि उनका बहुत काम आएगा। अगर आपके असाइनमेंट जो है उनके मार्क्स आपके ग्रेड कार्ड में सितंबर तक भी नहीं जुड़ते, अगर आपके असाइनमेंट के मार्क्स सितंबर तक भी आपके ग्रेड कार्ड में नहीं जुड़ते तो फिर आप एक्नॉलेजमेंट स्लिप दिखाकर और अपने जो पीडीएफ फॉर्मेट में आपने असाइनमेंट्स को स्टोर करके अपने पास रखा हुआ है उनको दिखाकर भी अपने असाइनमेंट्स के मार्क्स जो है वो ले सकते हैं। तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है कि अपने असाइनमेंट सबमिट करने के बाद अपने असाइनमेंट की कम से कम एक कॉपी अपने पास ज़रूर स्टोर करके रखें।
अगर आपने ऑनलाइन सबमिट कर रहे हैं तो ऑफलाइन के हार्ड कॉपी तो आपके पास रहेगी ही, उसको इधर उधर फेंकना मत। अगर आपने ऑफलाइन हार्ड कॉपी में सबमिट कर दीजिए, कर दिए, यानी कि ओरिजिनल कॉपी सबमिट कर दी, तो सबमिट करने से पहले आप उसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप उसके पीडीएफ बना लीजिए, आप उसका स्कैन करके पीडीएफ बना लीजिए और उसको अपने पास तब तक रखना जब तक कि आपके जो असाइनमेंट के मार्क्स है वो ग्रेड कार्ड में नहीं आ जाते। अगर आपके मार्क्स असाइनमेंट के ग्रेड कार्ड में नहीं आते हैं सितंबर तक भी, तब आप अपने स्टडी सेंटर जाकर या रीजनल सेंटर जाकर वो अपने कॉपी जो है असाइनमेंट की दिखा सकते हैं और उनके ज़रिए अपने मार्क्स जो है असाइनमेंट में अपने जो ग्रेड कार्ड है उसमें ऐड करवा सकते हैं। तो अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उसके बाद फिर आपके जो असाइनमेंट होते हैं वो मिलते नहीं है। आपके पास भी अगर असाइनमेंट वो है नहीं तो एवरेज मार्क्स जो है आपके चढ़ा दिए जाते हैं। अगर आप रिक्वेस्ट करते हैं उनसे कि मैंने असाइनमेंट सबमिट किए थे लेकिन आपने असाइनमेंट के मार्क्स मेरे चढ़ाए नहीं, तो फिर वो क्या करते हैं, या तो आपके मार्क्स नहीं चढ़ाएंगे, आपको दोबारा असाइनमेंट सबमिट करने के लिए कहेंगे, या फिर आपके जो एवरेज मार्क्स है वो चढ़ा देंगे। और आप जानते हैं कि आपके असाइनमेंट जो होता है उनका तीस परसेंट वेटेज होता है। आपके जितने अच्छे मार्क्स आएंगे उतनी अच्छी आपकी जो डिवीज़न है वो बनेगी। तो ये बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी है, ये मिस्टेक बिल्कुल भी मत करना कि असाइनमेंट सबमिट करने के बाद अपने असाइनमेंट जो है उनको इधर उधर फेंक देना। जब तक ग्रेड कार्ड में अपने असाइनमेंट के मार्क्स ऐड नहीं हो जाते तब तक आपको उनको संभाल कर रखना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।